नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम है रघुराज सिंह राठौड़ और Bhoomiputra के इस YouTube चैनल पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। किसान साथियों, हमने लगभग 100 से 120 वीडियो के लगभग चैनल पर बना दिए हैं और सभी जितने भी वीडियो हमने बनाए हैं चैनल पर, हर एक वीडियो किसान के लिए कुछ ना कुछ वैल्यू प्रोवाइड करता है। किसान साथियों, आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूं वो आपके लिए काफी ज्यादा सरप्राइज होने वाला है। साथ ही साथ मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा या एक छोटी सी मैं आपसे एक, एक आपको काम करने का कहूंगा कि ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं ये लगभग आपको 10 किसानों तक शेयर करना है। किसान साथियों, ये वीडियो आपकी जो खेती है उसमें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, क्योंकि हम इसमें पौधे के पोषक तत्वों के बारे में बात करने वाले हैं और उन पोषक तत्वों के बारे में भी बात करने वाले हैं जिनके बारे में आपको कोई भी नहीं बताता। किसान साथियों, यहाँ पर मेरा उद्देश्य किसी भी तरीके का प्रमोशन नहीं है और ना ही हम यहाँ पर इन जितनी भी मैं सीरीज बनाऊंगा 16 पोषक तत्वों की, उसमें हम किसी भी प्रोडक्ट के बारे में या किसी भी कंपनी का प्रमोशन नहीं करेंगे और मैं यहाँ पर कंपनियों का नाम भी नहीं लूंगा। जो चीजें वास्तविक है हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे। किसान साथियों, आज के टाइम पर हम खेती करते हैं। खेती जब हम करते हैं तो उसमें मोस्टली हम तीन तरीके के पोषक तत्वों का ज्यादा प्रयोग करते हैं, जबकि प्राथमिक पोषक तत्व होते हैं। खेती में कुल 16 पोषक तत्व जरूरी होते हैं किसी भी पौधे के जीवन के लिए। पूर्ण उसका जो जीवन चक्र पूर्ण होता है उसमें 16 पोषक तत्वों की जरूरत होती है। किसान साथियों, हमने अभी पेंडेमिक सिचुएशन से गुजरे हैं जिसमें हम कोरोना, जो हम कहते हैं कि कोरोना काल से हम निकले हैं, उसमें आपने भी और हमने भी कहीं ना कहीं अपनों को खोया है। मगर हमने देखा है कि कई व्यक्ति हैं जो कि गांव में होते हैं, हर गांव में आपको मिल जाएंगे, जो कि 10 साल, 15 साल या 20 साल से बीड़ी पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं या दारू पी रहे हैं या गांजा पी रहे हैं। सब तरीके के लोग आपको हर गांव में कोई ना कोई मिल जाएगा, मगर उनके ऊपर वो चीजें हावी होती ही नहीं है। तो कहते हैं गांव में कि पुराना घी इसलिए इसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। किसान साथियों, 16 पोषक तत्व पौधे के लिए इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कि अगर वो सही समय पर सही मात्रा में पौधे को अगर उपलब्ध होते हैं तो पौधे पर ना तो आपको वायरस की प्रॉब्लम आएगी, ना ही फंगस की प्रॉब्लम आएगी, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको वहां पर देखने को नहीं मिलती है। किसान साथियों, वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि इसमें हम वास्तविकता सटीक बातें करने वाले हैं, क्योंकि YouTube के इतिहास में इसी किसी ने सीरीज बनाई नहीं होगी। मैं इस चीज का दावा करता हूं और मैं इतनी व्यवस्थित सीरीज आपके लिए बनाने वाला हूं। यहां पर मेरा कोई पैसा नहीं लगता वीडियो डालने का, आपका कोई पैसा नहीं लगता वीडियो देखने का, मगर मेरी काफी ज्यादा मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, क्योंकि मैं काफी ज्यादा वेल रिसर्च करके सा, आपके सामने वीडियोस लेकर आता हूं।
मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी चीज बता रहा हूं कि मैं आपको कोई भी विद्यार्थी यहाँ पर नहीं बना रहा हूं कि आपको कोई गवर्नमेंट एग्जाम क्वालिफाई करना है ताकि मैं आपको 0.00 परसेंटेज में बताऊं, मगर मैं आपको मोटा-मोटा इतना व्यवस्थित तरीके से सिखा दूंगा कि अगर आप फील्ड पर जाते हैं तो पौधे की पत्ती देखकर भी आप बता देंगे कि आपके जो पौधा है उसमें इस न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी है, यानी कि इस न्यूट्रिएंट की कमी है। किसान साथियों, मैं लगभग चार साल पांच साल से खेती में बहुत ज्यादा, अ, इंक्लूड हूं या बहुत ज्यादा एक्टिव हूं। मैं खुद खेती करता हूं, बहुत सारे वीडियोस मैंने चैनल पर बनाकर डाल रखे हैं। मालवा क्षेत्र का रहने वाला, बहुत व्यवस्थित तरीके से हम भी खेती करते हैं। किसान साथियों, बिना किसी देरी के वीडियो को हम शुरू करते हैं और वीडियो में बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सीखिए, दूसरे किसानों को भी सीखने का मौका दीजिए। यहाँ पर वीडियो डालने का मेरा पैसा नहीं लगता है, वीडियो देखने का आपका पैसा नहीं लगता और वीडियो शेयर करने पर भी आपका कोई पैसा नहीं लगता। और साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले जितने भी इस सीरीज का बता दूंगा मैं आपको, सारे वीडियोस आपके पास फटाफट नोटिफिकेशन आ जाएगी अगर आप बेल आइकन को प्रेस कर देते हैं तो। अब किसान साथियों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। धमाकेदार वीडियो होने वाला है। अब मैं आपको यहां पर आज पोषक तत्वों के बारे में बात करेंगे। थोड़ी सी लिखावट आपको अजीब सी मिल सकती है, मगर कंटेंट आपको काफी दमदार मिलेगा। अब पोषक तत्वों की किसान साथियों हम बात करते हैं तो हम यहां पर जब हम खेती करते हैं तो हम इन चीजों का ध्यान नहीं रखते, मगर जब हम पढ़ाई करते हैं कृषि विभाग में तो हम इनको चार चीजों पर डिवाइड करते हैं। एक, दो, तीन और चार। अब चार भाग में हम डिवाइड करते हैं हमारे जो टोटल पोषक तत्व है, जो कि पौधे के जीवन चक्र के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। अब यहां पर जो तीन पोषक तत्व आते हैं, यहां पर भी आपके तीन पोषक तत्व आते हैं और यहां पर भी आपके तीन पोषक तत्व आते हैं। बाकी जो बचते हैं आपके चौथे कॉलम में आपको देखने को मिलते हैं। सीधे सीधा फंडा मैं आपको बता देता हूं। पहली चीज, अब आप बात नहीं मानेंगे, कुल जो हमारा पोषक तत्व है उसमें सबसे ज्यादा जिन कंटेंट की जरूरत होती है वो 90% आपको पहले कॉलम में देखने को मिलता है और इसके बारे में कोई भी बात नहीं करता है। ये चीज आप अभी देखेंगे, कोई भी बात नहीं करता और ये पूरा फ्री है, पूरा प्रकृति से मिलता है, पूरा प्रकृति से मिलता है। उसके बाद दूसरे नंबर के जो आपके कंटेंट आते हैं वो पौधे के लिए 5% जरूरी है और इनका हम भरपल्ले इस्तेमाल कर रहे हैं, भरपल्ले जितना मिल रहा है गवर्नमेंट सप्लाई नहीं कर पा रही है, किसान इतना एक बीघे की एक थैली तक हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। और तीसरे नंबर पे जो पोषक तत्व आते हैं वो पौधे के कुल 3%, मतलब 16 पोषक तत्वों में से कुल 3% इनकी जरूरत होती है, तो इनको भी हमको व्यवस्थित देना है। और चौथे नंबर पर जो हमारे पोषक तत्व आएंगे उनको हमको सिर्फ 2% देना है।
इससे ज्यादा हमको नहीं देना है या इस इतनी इनको पौधों की जरूरत होती है। अब किसान साथियों, कुल मिलाकर जो मेन यहाँ पर बातें होगी वो 10% की होगी और इनकी आप बातें करते हैं, और यहाँ पर जो 90% है उसको हम बंदूक से गोली मार देते हैं, कोई बात नहीं करता है। इसका कारण मैं बता देता हूं आपको क्यों नहीं करते, इसका कारण मैं बता देता हूं। आज मार्केट में करीबन हजारों की तादाद में इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड की कंपनियां रजिस्टर्ड है। टीवी पर एडवर्टाइज आता है, अखबार में एडवर्टाइज आता है, रेडियो पर एडवर्टाइज आता है। हर आठवें दसवें दिन जब आपका सीजन का टाइम होता है, प्याज, लहसुन, गेहूं, सोयाबीन, मक्का, कपास, ज्वार, बाजरा, आप जो भी फसल लगाते हैं, फॉर्मल कपड़े में ब्लैक शूज पहन के आपको कोई ना कोई फील्ड पर व्यक्ति मिल जाएगा जो कि किसी ना किसी कंपनी से अटैच होगा, और वो बंदा आपको इन्हीं को 100% के बारे में बताएगा। बस इससे उनको कोई लेना देना नहीं है। अब हम भी इनको जानेंगे, मगर जितनी जरूरत है उतना हम इनको जानेंगे। अब किसान साथियों, मैं आपको यहां पर आज की जो वीडियो है इसमें मैं सिर्फ आपको ब्लूप्रिंट बता दे रहा हूं कि कौन-कौन से पोषक तत्व आते हैं, कितनी कितनी मात्रा में जरूरत है। उसके बाद नेक्स्ट डे मतलब कल से या परसों से जब भी आपको वीडियो मिलते रहेगी चैनल पर स्टेप बाय स्टेप, अभी तो अल्टरनेट वीडियो चैनल पर डल रही एक एक दिन के बाद। अब यहां पर मैं आपको जितने भी 16 पोषक तत्व है, क्यों जरूरी है, कितनी मात्रा में जरूरी है, कैसे पूर्ति करना है, जरूरत से ज्यादा है तो पौधा किस तरीके से, आ, उसकी, आ, लक्षण दर्शाएगा कि ये ओवरडोज हो गया है, कमी के क्या लक्षण है, एक एक चीजें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा दे रहा हूं। तो आज हम इसका पूरा ब्लूप्रिंट समझ लेते हैं, बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको 16 पोषक तत्वों के कहीं ना कहीं नाम तक याद हो जाएंगे, तो आप टेक्निकल किसान बनिए और व्यवस्थित तरीके से खेती करिए। अब मैं आपको चीजें बता दे रहा हूं, ब्लर हो रहा है क्या वीडियो? तो किसान साथियों, अब मैं आपको यहां पर सारी चीजें बता दे रहा हूं एक्यूरेसी के साथ। पहले नंबर पर हम जिन पोषक तत्वों को रखते हैं उन पोषक तत्वों के नाम है, पहला आपका आता है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, उसके बाद आता है आपका कार्बन, उसके बाद आता है आपको हाइड्रोजन। ये पहले नंबर पर आते हैं जो कि हमें प्रकृति से मिलते हैं, प्राकृतिक है। अब लोग कहेंगे कि ऑक्सीजन कैसे है। अब मैं आपको छोटे से चीज इसके बारे में हम डिटेल, डिटेल पूरी बात करेंगे, पर एक छोटा सा आपको फंडामेंटल में इसका समझा देता हूं। हर व्यक्ति ये कहता है कि पौधा जो होता है हमारा, पौधा होता है, पेड़ होता है, आपको वो ऑक्सीजन दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, ठीक है, इसलिए पौधे जरूरी है।
तो पौधा आपको ऑक्सीजन दे कहां से रहा है? उसके अंदर क्या अंदर अंदर आ रही है, अंदर कहीं उसके अंदर फैक्ट्री तो लगी ही नहीं है। किसान साथियों, पौधे को हम दो भाग में विभाजित करते हैं उसके लिए, और यहां पर जो होता है उल्टा सिस्टम होता है। यहां से पौधा आपको क्या कर रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है, है ना। इसी का उल्टा होता है कि यहां पर जो होता है पौधा वो ऑक्सीजन लेता है, मतलब पौधा जड़ से भी ऑक्सीजन ग्रहण करता है, तभी जितनी उसकी रूट है वो डेवलप होती है, रूट फैलती है, जितनी ज्यादा जगह में फिर रूट फैलती है उतनी ज्यादा न्यूट्रिएंट उठाती है। और यहां से पौधा जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड भी निकालता है। तो इस तरीके से हम पूरी सुव्यवस्थित बात करने वाले हैं। तो किसान साथी ये फंडामेंटल थोड़ा सा समझ गए। अब मैं आप आगे चलते हैं, आगे हम विस्तार से बात करते हैं थोड़ी सी। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पौधे का चौवालीस प्रतिशत। अब मैंने कहा था आपको कि कुल जो है हमारा नब्बे प्रतिशत पहले नंबर पर जो हमारी चीजें आती है उसमें बता दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है। अब इसमें जो हमारा है चालीस प्रतिशत कार्बन आता है। कार्बन भी काफी ज्यादा जरूरी है, इसके ऊपर भी विस्तार से हम बात करेंगे। इसके बाद हाइड्रोजन जो आता है आपका वो छह प्रतिशत आता है, चौवालीस छह पचास और चार पांच चार नौ, ठीक है, हो गया नब्बे परसेंट। कोई बात नहीं करता किसान साथियों, कोई बात नहीं करता है। हर आदमी अपना चैनल चलाने में लगा है, हर दुकानदार, हर दवाई वाला जो आपके, अ, यहाँ पे आता है वो अपनी दुकानदारी चलाने में लगा हुआ है। हमारा चैनल का शुरू से एक उद्देश्य रहा है कि हमको किसान को सजग बनाना है, कम लागत में ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमा सके, साथ ही साथ वो जितना बचाएगा उतना ज्यादा कमाएगा, और आने वाले समय में जितने भी युवा है वो खेती से मुंह ना मोड़ेंगे, क्योंकि आज डेफिनेटली बहुत ज्यादा खर्च है खेती में, जो कि हमने बढ़ाया है, किसी ने नहीं। हम हमारी मानसिकता बदलेंगे, चीजें बदलती जाएगी। अब ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन आप समझ, अ, समझ चुके हैं। अब नब्बे प्रतिशत तो आपका ये आ रहा है। दूसरी चीज, अब धड़ल्ले से हम द-, अब जो सौ प्रतिशत में हम बात करते हैं कि बस ये हम छोड़ दिया। अब हाँ, इनको एक चीज बता दे रहा हूं कि इनको हम नाम क्या देते हैं, आप सुनकर चौंक जाएंगे। पौधे का नब्बे प्रतिशत भाग यही है, तो पौधे के प्राण आधार तत्व इन्हें कहते हैं। प्राण आधार, प्राण आधार तत्व, पौधे का प्राण यही है। नब्बे प्रतिशत जो पौधा बनता है वो इन तीन पोषक तत्वों से बनता है। अब ये पोषक तत्व बोले, हाइड्रोजन पोषक तत्व कैसे है, कार्बन पोषक, ऑक्सीजन पोषक तत्व कैसे है, अब उसकी चीज हम स्टेप बाय स्टेप एक एक टॉपिक में समझने वाले हैं, ठीक है। अब यहां पर आते हैं हमारे प्राथमिक पोषक तत्व।
प्राथमिक पोषक तत्व। अब प्राथमिक पोषक तत्व यहां से शुरू होते हैं, इसमें हमारा आता है एन पी के, बस यही किसानों के मुंह पे है। अब मैं बता दे रहा हूं छोटी सी चीज यहां पर आप सुन लीजिए, उन्नीस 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 है ना, फसल में पहले हमको ये दे देना है, नर्सरी के टाइम पे ये दे दिया। आ, आ, उसके बाद हम क्या करते हैं, जी, आ, जीरो बावन चौंतीस, ठीक है, ये दे दिया है ना। उसके बाद जीरो जीरो पचास, वाटर सोलेबल फर्टिलाइजर है, हर कंपनी बेचने में लगी हुई है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। इसमें क्या आता है, एन पी के, ये चीजें कहाँ गई, नब्बे प्रतिशत खत्म। इसके बाद ये पांच प्रतिशत है, मैंने आपको बताया था, दूसरी चीज जो है वो पांच प्रतिशत आती है, बस इसी से पौधा आपका सरवाइव कर लेगा, इसी से बीमारी से लड़ लेगा, इसी से प्रोडक्शन दे देगा। ऐसा तो नहीं होता, जो चीज जरूरी है वो तो पौधे को मिलनी चाहिए। अब इसको हम यहां पर समझ रहे हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश। अब एक चीज मैं ये बता रहा हूं, हाँ अब ये एक छोटी सी चीज समझ लेते हैं, ये नब्बे प्रतिशत है पौधे का पोषक तत्वों में से, ये पांच प्रतिशत है पौधों का। नाइट्रोजन हम दे रहे हैं, फास्फोरस दे रहे हैं, हम पोटाश दे रहे हैं। अब मैं छोटी सी चीज आपको बता दे रहा हूं, कुछ फसलें से हम तेल लेते हैं, कुछ फसलों से हम अनाज, अनाज वाली फसलें हैं, है ना, ये दाल वाली फसलें जो हमारी तेल देती है, है ना। कुछ चारे वर्गीय फसलें होती है जो सिर्फ हम पशुओं के फीड में इस्तेमाल करते हैं। अब नाइट्रोजन हर फसल में एक जैसा नहीं जाता, सब में आप यूरिया नहीं देंगे, अमोनिया के टाइप से भी देते हैं, दूसरे दो तीन टाइप से भी देते हैं, उसके ऊपर भी हम डेडिकेटेड बात करेंगे जब नाइट्रोजन की, तो बताऊंगा मैं आपको। अमोनिया के रूप में भी किस फसल को देना है, दूसरे टाइप से किस फसल को देना है, किसमें नाइट्रोजन की पूर्ति कैसे करना है, वो भी आपको कैल्शियम ऑफ नाइट्रेट दे रहे हैं, सारी चीजें हम उसमें डेडिकेट समझेंगे। तो इस तरीके से यहां पर जो तीन पोषक तत्व हैं जिनको हम प्राथमिक पोषक तत्व कहते हैं, सिर्फ इनके ऊपर किसान अभी खेती चला रहा है और दुकानदार भी अपनी दुकान इसी के ऊपर चला रहा है। मैंने आपको बता दी सारी चीजें। इसके अलावा भी आता है यहाँ पे बहुत कम कम कंटेंट में बहुत कम आ, सारी चीजें बैलेंस करके यहाँ पर कंपनियां बनाती है। अब ये प्राथमिक पोषक तत्व हो गए। अब यहाँ पर आपके दो कॉलम और बचते हैं, आप समझ चुके हो, आप स्नैपशॉट ले लीजिए, सारी चीजें आपको आने वाले चार्ट में। आप मुझे Instagram पे अगर फॉलो करते हैं, Telegram पे फॉलो करते हैं, तो आप मुझे स्नैपशॉट सर पहुंचा दीजिए कि आपने ये बात गलत कैसे बता दी, मैं उसका जवाब देने के लिए वहां पे भी तैयार हूं। सारी जितनी भी लिंक है मेरी, जितनी भी सोशल साइट है, चाहे Instagram हो, आपको सारी चीजें एक्स वाई जेड, हमारा जो वीडियो उसका अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे तो वहां पर चीजें मिल जाएगी, है ना। तो आप वहां से हमसे जुड़ सकते हैं। और अब हम तीसरे पॉइंट पर चल रहे हैं। मैंने आपको बताया था तीसरे पॉइंट पर जो है पौधे की तीन प्रतिशत चीजें आती है। अब पहले तो हम समझते हैं कि जो तीन प्रतिशत जरूरत है वो कौन-कौन से पोषक तत्वों की है, ठीक है। कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। अब यहां पर तीन चीजों की जरूरत है। अब ये आते हैं द्वितीय पोषक तत्व, द्वितीय पोषक तत्व। अब किसान साथियों क्या होता है कि हम इन चीजों को इग्नोर कर देते हैं। आपने सल्फर दिया होगा, प्याज लहसुन में किसान साथी देते हैं, आपने कभी कैल्शियम और मैग्नीशियम पे फोकस करा? नहीं करा। पर हम बीमारियों की दवाई छीटेंगे, फंगस आ रही है, इंसेक्ट आ रहे हैं, वायरस आ रहा है, पाउडर मिल्ड्यू हो रहा है, डाउनी मिल्ड्यू हो रहा है, फल सड़ रहा है, फल फट रहा है, सारी चीजें आती है। तो हमको इनके ऊपर भी गौर करना है और कौन सा न्यूट्रिएंट क्या काम करता है, क्या डेफिशिएंसी उसकी या क्या कमी के लक्षण बताता है, क्या ओवरडोजिंग है, वो सारी चीजें भी हम इसमें समझने वाले हैं। तो ये उस चार्ट में आपको तीन प्रतिशत देखने को मिलता है। अब हमने इसमें नब्बे प्रतिशत वाला समझ लिया है, पांच प्रतिशत वाला समझ लिया है और तीन प्रतिशत और ये दो प्रतिशत, तो आपका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, है ना। अब इस चीज पर भी हम गौर करेंगे, इस पे गौर, इस पे गौर करेंगे, इस पे गौर करेंगे और आखिरी में जाके हम मास्टरी यहाँ पर कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको ये चीजें समझ है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर जो तीन पोषक तत्व होते हैं वो हमारे द्वितीय पोषक तत्व में आते हैं। अब मैं आपको बता दे रहा हूं, यहाँ पर चौथे नंबर पर आते हैं सूक्ष्म पोषक तत्व, या इन्हें आप अति सूक्ष्म भी कह सकते हैं, मगर मैं सूक्ष्म के उसमें डाल रहा हूं, सूक्ष्म पोषक तत्व। अब ये आपको सात पोषक तत्व देखने को मिलता है, सूक्ष्म पोषक तत्व। अब इनकी जरूरत कितनी होती है पौधों को? दो प्रतिशत। मगर ये भी जरूरी है, आपका फल फटता है, आप बाजार में जाते हैं, आप दवाई लेके आ जाते हैं, स्प्रे कर दी, आप बोरोन का प्रॉपर स्प्रे करिए ना तो आपका कभी प्याज फटेगा, ना कभी आपके केले का फल फटेगा, ना कभी आपका एप्पल फटेगा, चमक अलग आएगी, दाना मोटा अलग बनेगा, सारी चीजें होती है। मैं एक्स वाई जेड हम उसमें समझेंगे। अब सात पोषक तत्व आते हैं सूक्ष्म पोषक तत्व में, इसको हम चौथे नंबर की श्रेणी में डालते हैं और सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं, जिनकी पौधों को कम जरूरत होती है मगर जरूरत होती है। सबसे पहले आपका आता है बोरॉन, दूसरे नंबर पर आता है आपका मॉलिब्डेनम, तीसरे नंबर पर आता है आपका जिंक, चौथे नंबर पर आता है आपका फेरस, पांचवें नंबर पर आता है कॉपर, ठीक है, boron, magnesium, zinc, ferrous, copper. किसान साथियों, छठे नंबर पर जो चीज आती है हमारी मैग्नीशियम, और सातवें नंबर पर आता है आपका क्लोरीन। अब समझे आप, ये जो हमारे पोषक तत्व होते हैं उनको पौधों को दो प्रतिशत तक जरूरत होती है, जो कि हमने कभी दिए हैं ना, बिल्कुल नहीं दिए हैं। अब किसान साथियों, मेरा जो यहाँ पर उद्देश्य है पूरे चैनल पर आपको एक महीने से डेढ़ महीने के अंदर, क्योंकि थोड़ा टाइम लगता है, रिसर्च हम करते हैं, उसके बाद फिर हम डबल रिसर्च करते हैं, और जो वास्तविकता में जो ज़रूरत है वही चीज़ें मैं आपको बता दे रहा हूँ। वैज्ञानिक की भाषा में हम बात यहाँ पर ज़्यादा करते नहीं है, जो चीज़ें हैं सटीक हम बात करेंगे। अब किसान साथियों, सात चीज़ें आपने यहाँ पर देख ली है, मैं छोटी सी चीज़ें आपको एक शॉर्ट यहाँ पर बता देता हूँ। हमने यहाँ पर पहले में तीन चीज़ें रखी, दूसरे में हमने तीन चीज़ें रखी, तीसरे में हमने यहाँ पर तीन चीज़ें रखी, और यहाँ पर चौथे नंबर पर हमने सात चीज़ें रखी। तीनों चारों का आप जोड़ लगा लीजिए, सात और तीन दस, दस और तीन तेरह, और तेरह और तीन सोलह। सोलह पोषक तत्व की हमने, सोलह पोषक तत्व जो हमारे, इनकी हमने बात अब सुव्यवस्थित रूप से पूरे चैनल पर हम इन चीज़ों को समझेंगे, एपिसोड वाइज हम बनाएंगे। और किसान साथियों, मुझे उम्मीद है आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, मगर इस वीडियो में आपको मजा आया होगा। और अगर आपने वीडियो नहीं देखा होता, और मैं छोटी सी चीज पर्सनल बता रहा हूं, मैं पर्सनल मेरा ओपिनियन देता हूं हर वीडियो में, कि अगर आपने वीडियो नहीं देखा होता और अगर आप ये सीरीज नहीं देखते हैं तो आप बुरा मत मानिएगा, मगर हमें खेती करने का कोई हक नहीं है। हम मिट्टी को बिगाड़ने के अलावा और कोई काम नहीं कर रहे हैं, और हम हमारा जीवन, हम हमारा पेट भरने के अलावा और कोई काम नहीं कर रहे हैं। हम आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ भी छोड़कर नहीं जाएंगे, हम अपना पेट भर लेंगे। और हो सकता है कि हम हमारे जीवन के अंतिम क्षणों में जो हमारा पोषण है, जो हमारा भोजन है, उसके लिए मोहताज हो जाए। इसलिए हम पौधे के जो पोषक तत्व होते हैं और पौधे का पोषण अगर सही तरीके से मेंटेन करना सीख जाएंगे तो पूरी एक्स वाई जेड हम ए बी सी डी यहाँ पर सही कर देंगे। जो लोग काम कर रहे हैं वास्तविकता दिल से, खेती फार्मिंग एक दिल से जुड़ी हुई चीज है किसान साथियों, हार्ड वर्क है, या लाइट में या बोट पे या मैं कह रहा हूं कि पंखे में बैठकर अगर आप एग्रीकल्चर को समझते हैं तो एक चीज अलग है, मगर मैं आपकी तरह खेती करता हूं और मैं काफी ज्यादा जमीन से जुड़ा हुआ हूँ। कोई ज्यादा वेल रिच फैमिली से हम नहीं है किसान साथियों, तो बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद सारी चीजें हम आपके लिए वेल सेटल करते हैं और सारी चीजें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, सारी चीजें मैं भी अप्लाई करता हूँ। अब हम इसमें आ, वैज्ञानिक तौर पर अगर समझते हैं तो मैंने आपको आने वाले समय में बहुत सारे टॉपिक प्री डिसाइड कर दिया और हो सके तो आपको शायद आठ या पंद्रह दिन बाद आपको जितने भी हम चैनल पर आने वाले समय या मंथली जो वीडियोस अपलोड करेंगे उसके आप, आप ऊपर आपको पहले से चार्ट मिल जाएंगे कि इस महीने में अगर दस वीडियो अपलोड होगी तो कौन कौन सा टॉपिक पे होगी, तो आप वो वो टॉपिक पर जाकर वीडियो सर्च कर पाएंगे। और हम उसका एक कोड भी बना देंगे ताकि अगर आप डायरेक्ट कोड सर्च करते हैं तो वीडियो आपको मिल जाएगा। तो किसान साथियों, मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला कोई भी वीडियो, वैल्यूएबल वीडियो आप इंफॉर्मेशन मिस नहीं कर पाए। धन्यवाद। Bhoomiputra रघुराज सिंह राठौड़, अपनी खेती अपना परिचय।